अरे भई, ये कहाँ लाके बिठा दिये मुझे सुबह सुबह क्यों भई, मजा नहीं आ रहा है अभी मजा आएगा, जब मैं सौट मारंगा सौट अरे भई, छोड़ दो मुझे, अभी मेरे नास्ता करने का टाइम है अच्छा तो तुम इधर से नास्ता करने जा रहे थे आज ससरा तुम गबर के चपेट में आए हो अरे गबर भाया पहले तो तुम ऐसे ना थे फ्रस्ट्रेशन भाया फ्रस्ट्रेशन मैं चारने का फ्रस्ट्रेशन आज गबबर भईया तुमको छोड़ने वाले नहीं है बैठे रो अराम से मारो सोट गबबर भईया अरे भई इतने उपर से गिरूंगा तो फिटनेस की वाट लग जाएगी छोड़ दो मुझे ये तो रन बनाने से पहले सोचना चाहिए था ना अब देखो गबबर का सोट अरे छोड़ दो मुझे भूख बहुत तेज से लगी हुई है इंडिया में तुम लोग भूखे रखोगे क्या मुझे छोड़ दो धवन भईया ये हमारे अतिति है अब तो छोड़ दो गबर भाई मैं कभी बोल रहा है अरे नहीं रे नहीं छोड़ूंगा तु नहीं मैं तुमको जाओ नास्ता करके आओ मैं यहीं इतजार करता हूँ अब गबबर भाया बोल दिये हैं तो नास्ता करके जल्दी आ जाना अरे नहीं मैंक भाया नहीं मैं बेस्टेंटीज भाग जाओंगा लेकिन गबबर का साथ खाने वापस नहीं आओंगा हाँ तो ब्रस्तो तुम काम आँ अच्छे से करो यार तुम तो कल बहुत ओड़ रहे थे न ससुरी के और यहां काम नहीं कर रहे हो का कल इसलिए तुम को ससुरी के हमने आउट कर दिये रहे कि कल तुम अच्छे से काम करोगे ससुरी के और तुम काम नहीं कर रहे हो अरे चेहलवा यही तो काम है हमारा छक्का चब्वा मानना इसलिए तो हम इंडिया आए हैं तुम लोग उनको छक्का चब्वा मानने के लिए सश्टुरी के हरो लेकिन सश्टुरी के तुमने कल ठीक नहीं किया है हमको LPW आउट कर कर समझे अभी तक तो फुस्चि लेखन रहा था सशुरी का अब तो बहत उप़ता कूरने लगा इसी की बज़े से हमने मैं चारा है अरे हाँ यार माइंक भाई इसी की बज़े से हमारी टिमुआ हारी है इसी ने 68 रन ठोंक कर अपनी टिमुआ को राया है न हमारे छप्पा रन बनाने का कोई मतलब ही नहीं है अरे ब्रेश्टो बैया तुम सतक मारो छे दोहरा सतक मारो अब तुमारे रन हमारे सामने कोई मतलब के नहीं है क्योंकि अब हमारा फों बाते सा गया है अब किसी की नहीं चलेगी सिर्फ हमारी बर चलेगी